हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज मैं आपको एक बेसिक डिफरेंस बताती हूँ NUCLEOID और प्लाज्मिड्स के बारे में। NUCLEOID हमारे बैक्टीरिया का एक क्रोमोसोमल डीएनए होता है, प्लाज्मिड हमारे बैक्टीरिया का एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। NUCLEOID जो होता है उसमें हमारे बैक्टीरिया के एसेंशियल जीन्स मिलते हैं और प्लाज्मिड्स में हमारे बैक्टीरिया के एसेंशियल जीन्स नहीं होते। प्लाज्मिड में हमें उस तरीके के जीन्स मिलते हैं जो कि बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए, रेप्लिकेशन के लिए ज़रूरी नहीं है। ये बैक्टीरिया को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स हमें मिलते हैं प्लाज्मिड पे, और अगर जो जीन हमारे बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए, उसके न्यूट्रिशन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, वो जीन हमें मिलते हैं हमारे न्यूक्लियोइड्स पे। तो ऐसी और जानकारियों के लिए please subscribe my Learnify Eduversity YouTube channel.